राजी नामा विजयदान देथा बढ़ती उम्र के साथ साथ सिंदगी की घटनाएं समय की राख तले दबती जाती हैं पर कभी कभी ठेट बच्पन की कोई बात सारी उम्र नहीं बुच्चती राख के नीचे जियों की तियों जगमक करती मिल जाती है आज तो मैं एक लेखक की मर्यादा निभा रहा हूँ पर उन दिनों कोरा मोरा एक पाठक ही था पढ़ने लायक कोई किताब हाथ लगी नहीं कि गटा गट आँखों से पी जाता शायद नौही कक्षा में पढ़ता होंगा तब की बात है मैं खुद तो घर पर ही रहता था पर संगी साथियों से मिलने की उमंग में दूसरे तीसरे दिन चारण होस्टल के चक्कर लगा आता था सवभाव तो सभी लड़कों का अलग-अलग होता है पर खिनावडी गाओं का सैंस करण एक बेढ़ब सवभाव तथा निराली सूरत का लड़का था मतीरे की तरह गोल, सफा, चट, खोपड़ी ये लंबी चोटी थुल्थुल शरीर कील मुहासों से भरा गोल चहरा मिचमिची आँखें मानो उस्तरे से चीरा देकर अंदर बिठाई गई हों किसी से भी अधिक मेल मलाकात नहीं एक दम एकल खोरा बतलाने पर भी मुश्किल से बोलता अपने ही दंद भंद में उलज़ा हुआ मन करता तभी एक चम चमाता काँच लेकर मूँ के सामने रख लेता और हाथों से इशारे करते हुए अपनी प्रतिबिंब से देर तक बातें करता रहता संगी साथी जब तब चिड़ाते पर वो किसी की कोई परवाही नहीं करता मानो पत्थर से कहा गया हो मन ही मन, मंद मंद मुस्कुराता रहता सभी कमरों में अक्सर उसकी चर्चा चलती रहती थी सुनते सुनते मेरे पास काफी मज़िदार मसाला एक खटा होता गया वो कांच में टुकुर टुकुर इस प्रकार अपनी सूरत देखता मानो वो कोई दूसरा ही लड़का हो और इस तरह निशंक बातें करता गोया किसी मित्र से बातें कर रहा हो एक दफा फटी हुई चुनरी के चित्रे से रंजी ज़ाड़कर टेबल पर कांच रखा सामने कुर्सी पर बैठ कर कुछ देर तक अपना प्रतिबेंब निहारता रहा फिर होट मुलमुलाते हुए बोला बता इस बार तिमाही में फेल कैसे हुआ मुह उतार कर धीरे से जवाब दिया मैं अकेला ही थोड़ी फेल हुआ कक्षा में आदे से ज़्यादा लड़के फेल हुए है उसने आखें तरेर कर तीखे स्वर में फटकार बताई दूसरे गए भाड में तुझे उनसे क्या लेना देना अपनी हैसियत के अनुसार चलना चाहिए तुझे मालूम नहीं घर में कितनी तंगी है बर पेट खाना न खाकर घरवाले तुझे पढ़ाते हैं और जनाब को कोई परवा ही नहीं पर्चे बहुत कठे नाए थे अच्छा क्या तेरे अकेले के लिए कठे नाए थे बाकी लड़के कैसे पास हुए महनत तो काफी करता हूँ इम्तिहान के नाम से ही जोड़ी चड़ती है जो आता है भूल जाता हूँ शहर में आकर बातें बनाना तो खुब सीख गया है ढंक से मन लगा कर पढ़ाई करेगा तो ही सुख पाएगा कान खोल कर साफ सुन ले आगे कोई गलती की तो तू तेरी जान एक बार वो दो तीन घड़ी दिन चड़े देर से उठा तो उसे बहुत बुरा लगा जल्दी जल्दी बिना साफ की ये ही काँच सामने रखा और दात पीशते हुए पूशने लगा रात को इतनी देर से क्यों आया जरूर सिनेमा देखने गया होगा जरा देर से आया नहीं कि तो सच बता कहा गया था तो कहां गया था माथे में बल डाले कुछ देर तक सोचता रहा फिर बोला गोडों के चौक से मौसी जी से सांच को मिलने गया था मैं तो खूब इंकार करता रहा पर उन्होंने बिना ब्यालू किया आने नहीं दिया फिर मुझे थोड़ी उंग आ गई जबते ही सीधा होस्टल की तरफ भागा विश्वास नहों तो तुझ पर और विश्वास मैंने सब पता कर लिया है करणी दान और राम बक्ष के साथ हजरत चार भुजा टाकीज में पधारे थे तुझे कितनी बार समझाया इन लफंगों के साथ मत रहा कर मेरे सामने जूट सवार ना चाहता है तू तू कहे तो उन्हें रूबरू बुला कर पूछू ये बात सुनते ही काच वाली चाया का मू उतर गया आखे नीची करके इधर उधर जागने लगा फिर दोनों हाथों से कान पकड़ कर कहने लगा कल भारी भूल हो गई अब कभी गलती नहीं होगी आज माफ कर दो बस आज माफ कर दो माफ करने पर तो ओल्टा और ज्यादा बिगडेगा एक बार ठीक से मरम मत हो जाए तो फिर कई दिनों तक निश्चिंत नरलज लाज शर्म से वास्ता ही नहीं गाउं के सगे संबंधी दुश्मनों से भी बत्तर है उनका बस चले तो गाउं ही छोड़ा दे घर ओलों की सबास में थे जिए जेंड़ियों वकालक पास कर ले तो घर वालों की तकलीफ सार्थक हो वह नहीं सब की आस पर पालर पड़े लग पड़ेंग़ी पर तेरी गत्बी में कम बंबंगरी वोही हंसिया वही घास वही कुलाड़ी वही लकड़ी वही हल वही धूपअ वही पसीना वही लूर वही छोपडी ठीक मन लगा कर नहीं पढ़ा तो तेरे काटे तेरे को ही चुबेंगे फिर मिची आखें फाड़ कर कांच के सामने देखता बुला भलाई इसमें मुख फुलाने की क्या बात है भलाई की बात भी कड़ी लगती है ये दिन तो कुलाचे भरते निकल जाएंगे फिर बेहत मुसीबतें उठानी पड़ेगी समझता नहीं है अरे कांच में ये गदे का चेहरा कहां से उभर आया कहीं पीछे कोई गधा तो नहीं खड़ा है उसने जेजक कर पीछे देखा कुछ भी तो नहीं फिर सामने मू करने पर अपना ही चेहरा साब दिखता जगा जगा कीलें ही कीलें ओ कुत्ते की तरह ये कांन इतने लंबे कैसे हो गए आँखे बन करके वापस खोलता तो कां फिर वैसे ही हो जाते कां की लौ पकड़ पकड़ कर बाहर बाहर जोर से खींचता चिट्टी अंगुली से कां का मेल निकालता एक बार दे मैं हूँ, मैं हूँ, वही तू है, हाँ, फिर मैंने पहचाना क्यों नहीं, वो तो तू जाने, शायद दारू पीने से आखों की रंगत बदल गई हो, क्या, तूने फिर दारू पी, मैंने नहीं पी, तूने पी, उसके बाद दोनों हाथों से सर पकड़े, वो थोड़ी देर पैठा रहा, फिर मुश्किल से हिम्मत करके उसने फिर से काच की तरफ देखा, सर पर ये दो सीन कैसे हो गए, आगी देखने की हिम्मत नहीं हुई, कुरसी पर से जट से खड़ा हुआ, अपने हाथ से छुपाई हुई बीडी माचिस लाकर वापस कुरसी पर बैठ गया, उ पर दो नुकीले सींग, कहीं इस काच की रंगत तो नहीं बदल गई, वो जुझला कर खाट पर जाकर लेट गया, फिर उसने काफी दिनों तक काच नहीं देखा, एक बार घुस्से में तम तमा कर उसने कमरे का ताला खुला और ठोकर से दर्वाजा उगार बसते को खाट प पैट गया, काच पर गर्द ही गर्द जमी थी, अकस्मात उस गर्द के भीतर से एक चहरा प्रकट हुआ, उस पर नजर पढ़ते ही वो कहने लगा, अच्छा आज कल साहब जादे छोकरियों के पीछे भटकने लगे हैं, अब तो पूरी बात ही बिगड़ गई, जो भी बात हो मुझे साफ साफ बता दे, वरना आज तेरी शामत है, शामत, सरकारी सडक मेरे अकेले के पटे की नहीं है, बहुत से आदमी इधर उधर चलते रहते हैं, मैं किस-किस का ध्यान रखूं, तुने खास ध्यान रखकर पीछा किया, तब ही मुझे इतना घुसा आया, पहले त तु मुझे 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 दिखा रहा है, ऐसी बात है, तो आप मुझे देखते ही क्यों है, मैं तो डर के मारे सामने ही नहीं आना चाहता, पर आप ना माने तो मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे जोर कहीं का, मेरे सामने जबान चलाता है, खबरदार, खबरदार ज्यादा बक पूरी बहुत भी शर्म हया हो तो चुलू बर पानी में डूब मर घर वाले तो चाच दलिया खाकर जैसे तैसे जून पूरी करते हैं और जनाब के लिए घी भेजते हैं गोंद के लड़ू भेजते हैं उनके सपनों के साथ दगा करके तो छोक्रियों के पीछे डोलता फिरता है मेरे भी तो कुछ सपने होंगे तेरे तेरे फिर कैसे और क्या सपने हैं बता तो जरा सपनों जैसे सपने मेरी उमर के मताबिक सपने और क्या फिर घर वालों के सपनों का क्या हो गरे घर वाले जाने तू कुछ नहीं जानता नहीं मैं तो अपने सपनों के अलावा दूसर यह बात कहते ही उसे घुसा आ गया तड़ा तड़ पांच साते एक लाफे रसीद कर दिया खुद को गाल लाल हो गए और आँखें चल चला आई आगे शकल देखने का साहस नहीं हुआ थोड़ी देर सर जुका कर बैठा रहा फिर गरदन उठाकर मिचमिची आँखों से कांच की ओर देखा अभी तक गाल लाल थे तीन चारे केलें फूट गई थी आखिर हिम्मत हारते हुए अंतिमधम की दी अब कभी छोक्रियों के पीछे डोलते देखा तो करदन मरोड दूँगा ठ्यान रखना कुछ उत्थर नहीं मिला आखों में आखें डालकर वो अपना प्रत आते हुए कहने लगा ये कैसी अन्होनी बात हुई कांच में अपना ही चहरा नहीं दिखाई देता फिर वो बावले की तरह दोडता हो होस्टल के बाहर गया हलवाई की दुकान से एक दही थड़ी और एक लड़्डू लाया वापस कुरसी पर बैठ कर कांच में देखा तो बदमाशी करेगा तो और मारूँगा तो फिर ये जूठा दुलार क्यों हाथ न ठके तब तक मारे जाओ ले ले खाले ज्यादा जिद मत कर नहीं तो और मार पड़ेगी कांच वाला प्रतिबिंब मुझ फुला कर बोला हुर्गिज नहीं खाऊंगा जो करना है तो कर लो ज नहीं अपन दोनों एक ही हैं फकत ये शीशा ही मुसीवत की जड़ है मेरा कहा मान मैं तुझे खुश करने के लिए ही मिठाई लाया हूँ ले खाले पहले इस कांच के तुकड़े तुकड़े करके बार फैंक दीजिए फिर मैं आपका कहा कभी नहीं टालूँगा वचन दे पिर राम जाने उसके सर पर क्या खब्द सवार हुई कि कपड़े धोने की मोगरी से उसने कांच के तुकड़े तुकड़े कर दिये और गली में फेंक कर खुशी खुशी वो मिठाई खाली उसके बाद जब कभी मिठाई खाने का मौका आया उसने कभी हील हुच्जत नहीं की उसी दिन से दोनों के बीच एक ऐसा पुखता राजी नामा हो गया था और आज उस राजी नामे का ये करिश्मा है कि एक अकिंचन थानेदार होते हुए भी लोग बाग उसके पास पांच लाख रुपे की पूंजी कूटते हैं